गाइस डिस्कस करेंगे national startup awards के बारे में 2021 के। तो वैसे तो नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए national startup awards. तो हमारी कंट्री में 2021 में जितने भी स्टार्टअप्स हैं तो उनका ये पुरस्कार है। अब स्टार्टअप को पुरस्कार कब दिया जाएगा? तब जब, जब दिया जाएगा जब वो स्टार्टअप, स्टार्टअप हमारी नेशन बिल्डिंग में कंट्रीब्यूट करेंगे, राइट। यानी कि हमारे जो देश की जो मासेज हैं, जनता जो है, उनको फायदा प्रोवाइड कराएंगे ह्यूज लेवल पर, लार्ज स्केल पर। तो ये सब कुछ चीजें देखी जाती है, नाम से ही चीजें समझ में आ जानी चाहिए, इतना डिटेल में जाने की आपको जरूरत नहीं, ऊपरी ऊपरी तौर से ही पूरी चीज पता लग जानी चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड। तो बात करते हैं हम लोग इस अवार्ड के बारे में। तो recently union minister of commerce and industry, केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री, इन्होंने दूसरा एडिशन national startup award 2021 का प्रस्तुत किया है। और बताया गया है कि सोलह, सिक्सटीन्थ जनवरी को Start up India initiative launch हुआ था 2016 में। तो 16 जनवरी 2016 को Start up India initiative को लॉन्च किया गया था और कहा जा रहा है कि इसी 16 जनवरी को national startup day मनाया जाएगा। तो याद रखिएगा 16 जनवरी को national startup day मनाने की घोषणा हुई है, अनाउंसमेंट हुई है। और blockchain enabled verification for development of promotion of industry and internal trade tax incentive certificate, यानी कि blockchain enabled verification DPIIT tax incentive certificate, DigiLocker enabled DPIIT startup recognition certificate, ये भी लॉन्च किया गया है। मतलब कि कुछ सर्टिफिकेट्स भी जो है वो लॉन्च किए गए हैं, राइट। टैक्स इंसेंटिव सर्टिफिकेट किसके लिए? स्टार्टअप्स के लिए, राइट। डिजी लॉकर किसके लिए? स्टार्टअप रिकॉग्नाइजेशन सर्टिफिकेट के लिए। तो ये चीजें हैं बेसिक सी, बस आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। बाकी स्टार्टअप इनिशिएटिव के बारे में मैं आपको बताऊंगा इस, तो स्टार्टअप इनिशिएटिव का मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि हमारी कंट्री के अंदर एक स्टार्टअप इकोसिस्टम को बिल्डअप करना, जिससे कि हमारी कंट्री में ज्यादा से ज्यादा इनोवेशन हो, राइट, ज्यादा से ज्यादा नवचार हो और हमारी कंट्री के अंदर अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाए एंटरप्रेन्योर्स को, राइट, नए नए एंटरप्रेन्योर्स को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाए कि हमारी कंट्री में वो ज्यादा से ज्यादा स्टार्टअप लाएं, इनोवेशन करें। इस पर्पज से लॉन्च किया गया था Start up India initiative को 2016 में, 16 जनवरी 2016 में। और ये इनिशिएटिव मेनली फोकस करता है तीन एरियाज के ऊपर। क्या-क्या तीन एरियाज है? Simplification and hand holding, first area. Second, funding support and incentive. Third area, industry academia partnership and incubation. तो ये दोनों तीनों चीजें तो आपको सामने आ गई होगी, बट, बट इंक्यूबेशन में आपको एक डाउट आया होगा। तो इंक्यूबेशन सेंटर आपने सुना होगा, काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में एक जानकारी भी होनी चाहिए आपको। तो क्या होता है गाइस कि जब नए-नए स्टार्टअप होते हैं, वो छोटे होते हैं, उनको नहीं आइडिया कि उनको अपने प्रोडक्ट को कैसे मार्केटिंग करनी है, कैसे बिजनेस करना है, कैसे, अ, फंड्स इकट्ठे करने हैं इन्वेस्टर से।
तो उसके लिए एक सेंटर होता है जिसको बोलते हैं इंक्यूबेशन सेंटर। ये क्या करता है, ये स्टार्टअप को सर्विस प्रोवाइड कराता है, उनको हेल्प करता है आगे बढ़ने में, उनको सर्विस देता है। तो ये है इंक्यूबेशन, राइट। और इंडस्ट्री अकेडमी या पार्टनरशिप आप समझ ही गए होंगे कि इंडस्ट्रीज और अकेडमिक हो, यानी कि हमारी कंट्री के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, अकेडमिक इंस्टीट्यूशंस वगैरह, यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, तो इनको आपस में इंडस्ट्री के साथ कनेक्ट करना, क्योंकि the biggest problem in our country is कि हमारी कंट्री का जो एजुकेशन सिस्टम है और इंडस्ट्री की जो नीड है ये मैच नहीं हो रही है, और इसी कारण से अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। और जब अगर हम इंडस्ट्री और अकेडमिया को आपस में मिला देंगे, पार्टनरशिप उनकी करवाएंगे, तो फायदा क्या होगा कि एक स्टूडेंट यूनिवर्सिटी से निकलते ही उसको जो है वो जॉब मिल जाएगी, क्योंकि इंडस्ट्री समय-समय पर बताएगी कि आप जो है वो किस प्रकार की, अ, कोर्सेज जो है वो अपनी, या फिर एक्स्ट्रा जो होता है करिकुलर कोर्सेज वगैरह, स्किल्स डेवलपमेंट की, या जो भी, अ, इंडस्ट्री गाइड करे पार्टनरशिप के माध्यम से, तो इंडस्ट्री बताएगी कि इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट क्या है आज की डेट में, जिससे कि ये जो इंस्टीट्यूशंस है वो रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सके इंडस्ट्री की, मतलब कि जो यूथ है, मतलब कि ह्यूमन रिसोर्स जो है उनमें ऐसी स्किल्स डेवलप करें कि जिससे कि वो ज-, वो उस स्किल को प्राप्त करके तुरंत इंडस्ट्री में काम करें, मतलब कि उनको जॉब मिल जाए, जिससे कि हमारी कंट्री के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम रिजॉल्व हो। तो इस तरीके से चीजों का आपको समझना है। फंडिंग सपोर्ट और इंसेंटिव तो नाम से ही समझ में आ रहा है। बाकी सिंप्लीफिकेशन और हैंड होल्डिंग, ये भी आपको पता है। हैंड होल्डिंग मतलब ये इंक्यूबेशन के साथ इसको जो है आप मार्क कर सकते हो, राइट। और, अ, सिंप्लीफिकेशन मतलब कि स्टार्टअप का काम क्या है, लोगों के लिए ऐसी सर्विस प्रोवाइड कराना जिससे कि लोगों का जीवन आसान हो। टेक्नोलॉजीज, आज की डेट में टेक्नोलॉजीज हम लोग को क्या देखने को मिलती है, जिससे कि लोगों की कोई भी चीज, गाइस देखो क्या होता है, कोई भी बिजनेस कब आगे बढ़ेगा, जब वो लोगों के लिए, लोगों की चीजों को सिंप्लीफाई कर दे, लोगों की प्रॉब्लम्स को सिंप्लीफाई कर दे, तो वो स्टार्टअप आगे बढ़ेगा। लोगों के लिए, आ, उनके जो जैसे होता है ना कि जैसे एग्जांपल, एक छोटा सा एग्जांपल की अगर हम बात करें, आ, तो सेल्फी स्टिक। अब आप सोचो किसने सोचा होगा सेल्फी स्टिक के बारे में, राइट। लोग बाग अपने हाथ से पकड़कर मोबाइल को, अ, मोबाइल की पिक जो है वो कैप्चर करते थे। किसी ने सोचा होगा कि अरे यार ऐसी एक कोई डंडी होती, वो थोड़ी दूर हो जाती तो बहुत सारे लोग जो है आपस में एक काफी सारे लोग जो है वो, अ, फोटो के अंदर आ जाते। तो एक ने कुछ नहीं किया, सिर्फ सेल्फी स्टिक को जो है वो डिजाइन कर दिया। तो ये भी तो एक बहुत बड़ा इन्वेंशन है कि नहीं, सेल्फी स्टिक, जिसने लोगों की जो डे टू डे लाइफ है उसको आसान कर दिया, राइट। सेल्फी लेने में दो तीन लोग आ पाते थे बस, अब वहीं दूर से लोग आप तो ज्यादा लोग आ जाएंगे, है ना। तो ये देखो, ये इन, ये इन्वेंशंस हैं। और इन्वेंशन कब सक्सेसफुल होता है, जब वो मासेस, जनता जो है, भारी मात्रा में जनता के जीवन जो है, अ, उसको आसान कर दे, उनको हेल्प करे, राइट। तो वो चीज होती है। आप भी अगर कोई, अ, कोई इनिशिएटिव शुरू कर रहे हो तो ये चीज चेक करो कि आपकी इनिशिएटिव से अगर जनता को फायदा हो रहा है बहुत ज्यादा मात्रा में, तब वो इनिशिएटिव आपका सक्सेसफुल होगा।
जनता पर फोकस करो उनके लिए कि उनके लिए चीजें कितनी आसान बनाओगे आप, तो that is most important thing. इसमें की पॉइंट्स की बात करें गाइस तो ये Start up India initiative जो हम लोग को देखने को मिलता है, इसको DPIIT, department for promotion of industry and internal trade, जो कि ministry of commerce and industry के अंदर आती है, उसके द्वारा इस इनिशिएटिव को डिजाइन किया गया था। मेन पर्पस ये है कि रिकॉग्नाइज करना और रिवॉर्ड देना, राइट, आउटस्टैंडिंग स्टार्टअप को रिवॉर्ड देना, राइट, कि जो स्टार्टअप आउटस्टैंडिंग है, जो इकोसिस्टम आउटस्टैंडिंग हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि इनोवेटिव प्रोडक्ट बना रहा है, जो सोल्यूशन लेकर आ रहा है, राइट, जो ह-, जिसके पास हाई पोटेंशियल है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने का, वेल्थ जनरेट करने का, पैसे जनरेट करने का, जिससे कि हमारी जीडीपी हाई हो, हमारे नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूट करता हो, सोशल सोसाइटी पर एक इंपैक्ट क्रिएट करता हो, तो ऐसे स्टार्टअप को रिकॉग्नाइज करना, उनको रिवॉर्ड देना। गाइस इसके अलावा 2021 के अवार्ड्स की बात करें, वर्ष 2021 के पुरस्कारों की बात करें, तो दूसरा एडिशन जो था इसके तहत हम लोग को देखने को मिला कि 15 सेक्टर्स में अवार्ड जो है वो इनवाइट किए गए और 49 सब सेक्टर्स थे। और 2021 के एडिशन के अंदर रिकॉग्नाइज किया गया एक्सेप्शनल स्टार्टअप्स को जो कि इनोवेटिंग सॉल्यूशंस लेकर आए, जिसने इंडिक लैंग्वेज को प्रमोट किया, इंडिक लैंग्वेज, देश की भाषा को जो है वो बढ़ावा दिया, भारतीय भाषाओं को बढ़ावा दिया। और साथ ही साथ जो कंट्री, हमारी कंट्री जो प्रयास कर रही थी कोविड नाइनटीन से लड़ने का, तो जिस इनोवेटिव सॉल्यूशंस ने कोविड नाइनटीन से लड़ने के हमारे देश के प्रयास को कॉम्प्लीमेंट किया, राइट, कोविड नाइनटीन महामारी से निपटने हेतु राष्ट्रीय प्रयासों की प्रशंसा करने के लिए असाधारण स्टार्टअप्स को भी सम्मानित किया गया, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और सभी के सभी एप्लीकेशन जो थी उनको इवैल्यूएट किया गया छह ब्रॉड पैरामीटर्स के आधार पर। पहली चीज तो देखी गई कि इनोवेशन किया है कि नहीं किया उन्होंने, स्केबल, स्केलेबिलिटी देखी गई कि कितने लार्ज स्केल पर वो प्रोडक्ट जो है वो उसका बेनिफिट मिला है लोगों को, उस, उस प्रोडक्ट के कारण इकोनॉमिक बेनिफिट कितना हुआ है, सोशल इंपैक्ट सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट हुआ है, सामाजिक प्रभाव क्या पड़ा है, एनवायरमेंट पर और इंक्लूसिवनेस पर और डाइवर्सिटी पर, तो इन सब चीजों को देखा गया, इन सब पैरामीटर्स को देखा गया। और प्राइस के तौर पर जो विनिंग स्टार्टअप्स फाउंडर्स जो थे उनको कैश प्राइस 5 लाख रुपए का दिया गया और उनको अपॉर्चुनिटी दी गई कि वो अपने प्रोडक्ट को, अपने सोल्यूशन को जो है वो public authorities, relevant public authority तक प्रेजेंट कर सकते हैं, कंपनीज तक प्रेजेंट कर सकते हैं। मतलब कि उनको अपॉर्चुनिटी दे दी गई कि उनका नेशनल लेवल पर उनका प्रोडक्ट जो है वो बूस्ट होगा, यानी उनको एक उनके प्रोडक्ट को प्रमोशन दे दिया गया। और जो इंक्यूबेटर्स थे, एक्सेलरेटर्स थे, उनको 15 लाख रुपए एज अ विनिंग अमाउंट के तौर पर दिया गया, 15 लाख रुपीस। और 46 स्टार्टअप और एक इंक्यूबेटर और एक एक्सेलरेटर को अवार्ड से सम्मानित किया गया, राइट।
और स्टार्टअप का स्टेटस की बात करें इंडिया के अंदर क्या है, तो इंडिया जो है गाइस ये तीसरी लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है इंडिया का पूरे दुनिया भर में। नंबर्स के मामले में तीसरे नंबर पर आते हैं हम लोग स्टार्टअप के मामले में पूरे दुनिया भर में। हमारे यहाँ 15,000 से भी ज्यादा स्टार्टअप एस्टैब्लिश हुए थे 2020 में, और 2010 यानी कि 10 सालों के पीरियड में हम लोगों ने भारी मात्रा में, मतलब कि ये मान के चलो 200% स्टार्टअप बढ़ा दिए हैं। 2010 में 5000 के आसपास स्टार्टअप्स थे हमारे पास और 2020 में 15,000 से भी ज्यादा स्टार्टअप्स हैं। तो स्टार्टअप इकोसिस्टम के अंदर smartphone, internet penetration, cloud computing और APIs, application programming interface, national payment stacks, तो ये सब चीजें शामिल हैं, राइट। और साथ ही साथ कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के दौरान भी इंडिया के अंदर यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स के नंबर बहुत ज्यादा हुए। यूनिकॉर्न स्टार्टअप को, अब क्वेश्चन ये भी बन सकता है, यूनिकॉर्न स्टार्टअप किसको कहा जाता है? ऐसा स्टार्टअप जिसकी वैल्यूएशन एक बिलियन यूएस डॉलर से ऊपर हो जाती है तो वो स्टार्टअप यूनिकॉर्न स्टार्टअप का कहलाता है। तो 2021 में बहुत ज्यादा यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स हम हमारी कंट्री में देखे गए, बट काफी सारे चैलेंजेस भी हैं, राइट। स्टार्टअप्स के बहुत सारे चैलेंजेस बिल्डिंग को लेकर, यानी कि स्टार्टअप के बनाने से लेकर उसकी स्केलिंग तक, राइट, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। डिजिटल डिवाइड का एक बड़ा चैलेंज है हमारी कंट्री में। आज भी काफी सारे जो हमारी देश की जनता है वो डिजिटलाइजेशन से वंचित है, राइट, डिजिटल चीजों से वंचित है, है ना, तो उनको इंक्लूड करना, तो बहुत सारे चैलेंजेस अभी भी हैं स्टार्टअप्स के लिए, राइट। और, और भी दूसरे इनिशिएटिव की अगर हम बात करें तो राज्यों को रैंक प्रोवाइड किया गया कि राज्य किस तरीके से जो है वो स्टार्टअप इकोसिस्टम को सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अंदर इवोल्यूशन टूल जो है वो इवॉल्व हुआ, यानी कि एक ऐसा टूल, मूल्यांकन उपकरण जो है वो लाया गया, विकसित किया गया, जिसका उद्देश्य यह है ये चेक करना कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी किस प्रकार से स्टार्टअप इकोसिस्टम को हेल्प कर रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं स्टार्टअप को बनने में। फिर हमने देखा कि पहली बार Shanghai cooperation organisation startup forum launch किया गया अक्टूबर 2020 में, जिसने डेवलप किया और इंप्रूव किया स्टार्टअप इकोसिस्टम को collectively SCO countries, member countries के अमंग। फिर प्रारंभ की बात करें तो प्रारंभ समिट एक लाई गई, जिसका मेन एम ये था कि प्रोवाइड कराना एक प्लेटफॉर्म स्टार्टअप्स और यंग माइंड्स को पूरे दुनिया भर के, यानी कि पूरे दुनिया भर के जितने भी स्टार्टअप्स हैं, यंग माइंड है, उनको एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर लेकर आना, जहां पर वो अपने नए नए आइडियाज, इनोवेशन, इन्वेंशन को जो है वो शेयर कर सकें और कोलैबोरेट करके बना सकें नए नए इनोवेशन, इन्वेंशन। और startup India seed fund scheme भी एक है, जिसका मेन उद्देश्य यह है कि फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराना स्टार्टअप को, राइट। अगर किसी स्टार्टअप के पास प्रॉपर कॉन्सेप्ट है तो उस स्टार्टअप को फंडिंग प्रोवाइड कराना, उन, उनको इन्वेस्टर्स तक जो है वो आ, उनका एक्सेस प्रोवाइड कराना, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है।
और फिर इसके अलावा फिशरीज स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज भी लाया गया, डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज जो मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज के अंडर आती है। फिर एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग, इन्होंने एसोसिएट किया स्टार्टअप इंडिया के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के साथ, और शुरुआत करी फिशरीज स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज की, कि फिशरीज के जो एरिया है, सेक्टर है, तो उसमें स्टार्टअप चैलेंज बनाया गया कि स्टार्टअप्स उसमें लाए जाए फिशरी सेक्टर को और बड़ा करने के लिए, और विशाल करने के लिए, और बूस्ट करने के लिए, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये था गाइस पूरा पूरा टॉपिक। उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव के बारे में भी हमने इस टॉपिक में डिटेल में डिस्कस किया और इस अवार्ड के बारे में एक बेसिक आइडिया लिया।